चलिए, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। पिछले क्लास में हम लोग चैप्टर नंबर सेवन का ऑब्जेक्टिव किए थे, पचास तक कर लिए थे और उसमें कुछ चालीस ऑब्जेक्टिव अभी बचे हुए हैं और इस चालीस ऑब्जेक्टिव को हम आज फिनिश करते हैं। तो सभी लोग अपने पास नोटबुक नोटबुक निकाल लीजिए ताकि आपको कोई क्वेश्चन को अगर बनाने के लिए, सॉल्व करने के लिए टाइम दिया जाए तो आप उसको सॉल्व कर सकें। तो फटाफट अपना अपना नोटबुक पेन निकाल के रेडी हो जाइए आज के क्लास के लिए। आप इस चैप्टर का अगर पिछला ऑब्जेक्टिव नहीं किए हैं या नहीं सॉल्व किए हैं या वीडियो नहीं देखे हैं तो बताइएगा, आपको उस वीडियो का लिंक भी भेज देंगे और इस चैप्टर का जो pdf है ऑब्जेक्टिव का वो भी आपको मिल जाएगा। तो आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे मुझे मैसेज कीजिएगा, आपको भेज देंगे। तो हम लोग सम आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? Power factor of choke coil. Choke coil power factor पूछ रहा है। तो आप जानते हैं चौक कॉइल क्या होता है? चौक कॉइल एक इंडक्टर होता है। चौक कॉइल इंडक्टर होता है, प्रेरक होता है और इंडक्टर होता है, ये इंडक्टर है। तो इसका पावर फैक्टर के लिए हमको क्या चाहिए? पावर फैक्टर निकालने के लिए, इसके पावर फैक्टर के लिए हमको कलांतर चाहिए। तो कलांतर कितना होता है? नब्बे डिग्री। किसी चौक कॉइल का या इंडक्टर का या प्रेरक का, प्रेरक का क्या होगा? कलांतर नब्बे डिग्री होगा। तो फिर अगर पूछे पावर फैक्टर क्या होगा, तो पावर फैक्टर कॉस नब्बे, और कॉस नब्बे क्या होता है? जीरो। तो क्या हम टिक करेंगे? जीरो हो जाएगा। तो इसका आंसर देख लीजिए, जीरो लाल कलर से रंगा हुआ है, इसका मतलब यही आंसर है। तो क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो इसका आंसर सही सही क्या है? जीरो है। अगले क्वेश्चन, शांति से बैठ जाइए सभी बच्चे, क्लास में आवाज़ नहीं करेंगे, जो भी आवाज़ करेंगे उसको बाहर निकाल दिया जाएगा, तो अभी सतर्क हो जाइए। अगला क्वेश्चन देखिए, आपको भी पढ़ना है, आप भी दिमाग लगाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? संधारित्र का शक्ति गुणांक क्या होगा? तो संधारित्र कैपेसिटर शुद्ध धारित्रीय परिपथ का पूछ रहा है, कितना होगा शक्ति गुणांक। सॉल्व कीजिए, आपको तीस सेकंड का समय दे रहे हैं, तीस सेकंड का समय आपको दे रहे हैं। तो बताइए, जब किसी सर्किट में एक कैपेसिटर लगा होगा और इसको एसी सोर्स से कनेक्ट करेंगे तो इसका कलांतर क्या होगा? तो कलांतर क्या होता है? नब्बे डिग्री। कैसे? तो करंट आगे आगे और वोल्टेज पीछे पीछे। तो ये वोल्टेज है, ये करंट है। अब करंट लीड कर रहा है नब्बे डिग्री से, तो इसका फेज डिफरेंस कितना है? नब्बे डिग्री है। ये भी याद रखिएगा, इसमें करंट लीड करता है, करंट आगे आगे चलता है, वोल्टेज से कितने डिग्री से, 90 डिग्री से, और जितना आगे चलता है वही क्या होता है, कलांतर। तो कितना आ जाएगा कलांतर इसका, 90 डिग्री। अब कलांतर इतना है तो पावर फैक्टर के लिए आपको क्या करना है, सिंपली कॉस इंटू कलांतर कितना, 90 डिग्री। अब कलांतर 90 है तो पावर फैक्टर क्या हो जाएगा इसका भी, जीरो हो जाएगा। वेरी सिंपल, कुछ दिमाग लगाना ही नहीं है इसमें। आगे बढ़ेंगे, इस क्वेश्चन को देखिए, कितनी बार करा चुका हूं इस क्वेश्चन को, कितना बार हो चुका है ऑलरेडी, फिर भी आपको याद नहीं आ रहा है तो ये आप में कमी है। पूछ रहा है एलसीआर परिपथ में अनुनाद की कंडीशन क्या होगा। एलसीआर परिपथ में अनुनाद का कोणीय आवृत्ति निकालना है। लिख रहा है एलसीआर परिपथ एक क्रम, क्रमबद्ध श्रेणी में जुड़ा हुआ है एसी स्रोत के साथ, तो उसका अनुनादीय आवृत्ति, कोणीय अनुनाद आवृत्ति क्या होगा। या इसको दूसरी भाषा में पूछ रहा है कि धारा का शिखर मान कब होगा, धारा का शिखर मान कब होगा, किस कंडीशन में होगा बताइए। तो धारा का शिखर मान किस कंडीशन में होता है, अनुनाद के कंडीशन में। ये कब होता है, अनुनाद के कंडीशन में, अनुनाद के स्थिति में होता है ये, राइट। अनुनाद की स्थिति कब होती है, अनुनाद के लिए, अनुनाद के लिए क्या होता है, एल के अक्रॉस जो होता है वोल्टेज वही कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज के बराबर होता है। और ये कब होता है, जब एक्सएल का मान एक्ससी के बराबर हो, एक्सएल का मान एक्ससी के बराबर हो। एक्सएल का मान क्या होता है, ओमेगा इंटू एल बराबर एक्ससी का मान one into omega into C. यहाँ से ओमेगा का मान क्या आ जाएगा, one by under root L C. इसी को बोलते हैं कोणीय अनुनादी आवृत्ति, कोणीय अनुनादी आवृत्ति। लेकिन सिंपल आवृत्ति अगर पूछे तो एफ बराबर वन बाई इसी के नीचे में टू पाई आ जाएगा, तो two pi under root L C यही आ जाएगा। अब ये पूछे, ये पूछे, जब भी आप कुछ भी पूछे आप दे सकते हैं। तो इसमें आपको एक ही कंसेप्ट नहीं, बहुत सारा कंसेप्ट साथ में आपको पता चल गया। पहला पता चला कि धारा का शिखर मान कब होगा, धारा का शिखर मान होगा अनुनाद के कंडीशन में, रिजोनेंस के कंडीशन में। रिजोनेंस कब होगा, जब एक्स एल का मान एक्स सी के बराबर हो, मतलब प्रेरकीय प्रतिघात धारितीय प्रतिघात के बराबर हो, इसको बोलेंगे प्रेरकीय प्रतिघात धारितीय प्रतिघात के बराबर हो। अब इसका फॉर्मूला यहाँ डाले, इसका फॉर्मूला यहाँ डाले, यहाँ से ओमेगा मिल गया। तो पूछे कि धारा का शिखर मान कब होगा, तो शिखर मान तब होगा जब ओमेगा का मान one by root under root L C के बराबर हो। या कोणीय आवृत्ति ओमेगा नहीं दिया है, एफ दिया है, तो बोलेंगे धारा का शिखर मान कब होगा, जब आवृत्ति का मान one by two pi under root L C के बराबर हो। तो ये सारा का सारा कंसेप्ट आपको एक साथ याद रखना चाहिए, ताकि एक कंसेप्ट एक कंसेप्ट पे सारा का सारा आपका रिवाइज हो जाए।
तो आगे बढ़ेंगे, एक बार आप भी देख सकते हैं इसको, देखिए क्वेश्चन पढ़िए, पहले क्वेश्चन पढ़िए, आपको क्या समझ में आ रहा है क्वेश्चन में उसको देखिए, उसके बाद सॉल्यूशन देखिए, तभी समझ में आएगा। क्वेश्चन पढ़िए फिर सॉल्यूशन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंचने वाले हैं। अगले क्वेश्चन को पढ़ने के लिए आपको समय दे दे रहे हैं। निम्नलिखित में से किसमें संधारित्र के लिए अनंत प्रतिरोध होगा, बताइए किसके लिए। ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। तो इसके लिए इसमें मैं आपको बताया था, क्या बताया था, देखिए मैं बताया था डीसी का आवृत्ति क्या होता है, डीसी कांस्टेंट सप्लाई होता है, इसमें कोई वेव जैसा नहीं होता है, कोई इसमें चेंजेज नहीं होता है, तो इसका आवृत्ति क्या होगा, जीरो। आवृत्ति जीरो का मतलब ओमेगा भी जीरो, ओमेगा जीरो तो आपको पूछ रहा है एक्सी का मान, मतलब धारित्रीय प्रतिघात, तो one by omega into C, और वन बाई ओमेगा का मान क्या है, जीरो इंटू सी बराबर इन्फिनिटी, तो क्या मिल जाएगा, अनंत। मतलब धारित्रीय प्रतिघात अनंत होता है डीसी सप्लाई के लिए, क्योंकि आवृत्ति यहाँ जीरो है, आवृत्ति जीरो तो धारित्रीय प्रतिघात जीरो, मतलब प्रतिरोध अनंत हो गया, प्रतिरोध अनंत हो गया, प्रतिरोध अनंत हो गया, ओमेगा जीरो, ओमेगा का वैल्यू जीरो डाले, धारित्रीय प्रतिघात अनंत। और धारित्रीय प्रतिघात क्या होता है, यही तो प्रतिरोध होता है, धारित्रीय प्रतिघात ही प्रतिरोध होता है। अगले क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए। LC circuit without AC source is called. अगर एक हम लगा दिए इंडक्टर, एक लगा दिए कैपेसिटर, एक प्रेरक और एक लगा दिए संधारित्र, अब इसमें कोई एसी सोर्स नहीं जुड़ा हुआ है, तो इस एलसी सर्किट को हम ऑसिलेटर कहते हैं।
विदाउट एसी सोर्स कोई एलसी सर्किट हो उसको क्या कहेंगे? ऑसिलेटर, दोलनी परिपथ कहेंगे। दोलनी परिपथ, दोलनी परिपथ। अब वो लोग ऐसा क्यों कहेंगे? देखिए ये अगर इसमें कोई एनर्जी दिए ई, कोई एनर्जी हम दिए ई किसी समय पे और इसमें कोई एनर्जी नहीं दिए, तो अब एनर्जी पा लिया, इसमें एनर्जी है। जब ये एनर्जी खत्म होगा या एनर्जी दूसरे को सप्लाई करेगा तो ये एनर्जी दूसरी बार यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, फिर दूसरे साइकिल में ये एनर्जी इसको शिफ्ट करेगा। मतलब कभी ये इसमें एनर्जी आ जाता है फिर दोबारा इसमें आ जाता है, क्योंकि दोनों में दोनों के दोनों कोई एनर्जी का लॉस नहीं करता है। तो दोनों में दोनों कोई एनर्जी का लॉस नहीं करेगा तो एनर्जी का शिफ्ट होगा कि एक साइकिल में इसको एनर्जी मिला, दूसरे में इसको मिला, फिर यही एनर्जी यहाँ गया, फिर यही एनर्जी यहाँ आया। तो एक तरीके से साइकिल चलता रहता है एनर्जी ट्रांसफर का। इसका एनर्जी यहाँ ट्रांसफर, इसका एनर्जी यहाँ ट्रांसफर, इसका एनर्जी यहाँ ट्रांसफर। तो ये दोलनी परिपथ इसलिए इसको बोलते हैं। तो एलसी सर्किट, एलसी सर्किट को हम क्या कहते हैं? दोलनी परिपथ कहते हैं। जब एसी सोर्स नहीं हो, अब एसी सोर्स अगर दे दिए तो एसी सोर्स देने के बाद क्या होगा, एसी सोर्स अपना भी एनर्जी इसको देना शुरू कर देगा, तो एसी सोर्स खुद ड्राइव करेगा उस सर्किट को, तो उसको दोलनी नहीं कहेंगे। विदाउट एसी सोर्स इस सर्किट को, एलसी सर्किट को दोलनी पथ कहते हैं, क्योंकि दोनों में से दोनों कोई एनर्जी का लॉस नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, फिर ऑप्शन चुनिए, आपके लिए कौन सा सही ऑप्शन लग रहा है आपको। अगला क्वेश्चन पढ़िए, ऑप्शन चुनिए इसमें से। देख लिए क्वेश्चन। चलिए अब आगे देखिए क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो पूछ रहा है S I unit of impedance, प्रतिबाधा का एसआई मात्रक क्या होगा। प्रतिबाधा रहे या प्रतिघात रहे, प्रेरणिक प्रतिघात रहे या धारितीय प्रतिघात रहे। क्या क्या मैं बोल दिया? प्रतिबाधा मतलब जेड, प्रतिबाधा मतलब जेड, धारितीय प्रतिघात एक्स सी, प्रेरणिक प्रतिघात एक्स एल, इन सबों का मात्रक, इन तीनों का मात्रक क्या होगा? इन तीनों का मात्रक ओम ही होगा।
धारितीय प्रतिघात, प्रेरणिक प्रतिघात या सिंपल प्रतिघात, इन सब का मात्रक क्या होगा? ओम ही होगा। इसके साथ आपको ये फॉर्मूला भी मैं याद करवाया था। इसका फॉर्मूला, जेड का फॉर्मूला क्या होता है? Under root R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर। ये एक फॉर्मूला याद रखना है। दूसरा, एक्स सी बराबर वन बटे ओमेगा इंटू सी याद रखना है। धारितीय प्रतिघात बराबर वन बटे omega into C. X L बराबर ओमेगा इंटू एल याद करना है। अब इसी में आपको बहुत केस है कि जब ओमेगा बहुत ज़्यादा हो तो धारितीय प्रतिघात क्या होगा, तो ओमेगा अगर बहुत ज़्यादा हो तो धारितीय प्रतिघात क्या, क्या होता है? कम। ओमेगा ज़्यादा हो तो प्रेरणिक प्रतिघात ज़्यादा होता है। फिर हम यहाँ पर रिजोनेंस भी पढ़े थे, रिजोनेंस पढ़े थे। रिजोनेंस में क्या होता है? एक्सएल का मान एक्सी के बराबर होता है, तो भी पढ़े थे। इसका क्वेश्चन पीछे था ये वाला, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ओम ही हो जाएगा। अब इन पहला ऑप्शन में है हेनरी। हेनरी किसका मात्रक होता है? इंडक्टेंस का मात्रक होता है हेनरी, इंडक्टेंस हेनरी। टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र, ये सब भी आपको ऑप्शन भी पता होना चाहिए टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र का। चलिए, शक्ति गुणांक किन किन के बीच होता है, ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। पावर फैक्टर कॉस फाई जो होता है पावर फैक्टर, वो जीरो से लेके वन तक के बीच होता है। पावर फैक्टर जीरो से लेके वन होता है। जीरो किसका होता है? संधारित्र के लिए जीरो होता है और प्रेरक के लिए जीरो होता है। वन किसका होता है? प्रतिरोध के लिए, शुद्ध प्रतिरोध के लिए कितना होता है? वन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलसीआर परिपथ का शक्ति गुणांक क्या होगा? एलसीआर परिपथ का शक्ति गुणांक क्या होता है? आर बाई जेड होता है। एलसीआर परिपथ का शक्ति गुणांक आर बाई जेड होता है। एलसीआर परिपथ का शक्ति गुणांक आर बाई जेड होगा, इसको भी याद रखिएगा। एलसीआर परिपथ का शक्ति गुणांक पावर फैक्टर क्या होगा? आर बाई जेड होगा। अब आर को आर लिखेंगे, जेड के जगह आप ये भी लिख सकते हैं under root R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर। तो पावर फैक्टर का ये भी कहीं कहीं ऑप्शन रह सकता है, इसको भी देख लीजिए। कहीं कहीं ऐसा भी रह सकता है पावर फैक्टर बराबर आर बटे under root R square plus X L का मान लिखा रहेगा ओमेगा एल, एक्स सी का मान लिखा रहेगा वन बटे ओमेगा सी, इसका स्क्वायर। तो आपको जो ऑप्शन में मिला है वो टिक मारेंगे। इसलिए सारे केस आपको बता दे रहे हैं, ये सारे केस संभव है। ये ऑप्शन में है, ये भी मिलेगा क्वेश्चन आपको, ये भी क्वेश्चन में मिलेगा। तो ये सारे के सारे ऑप्शन हैं, बस जेड का वैल्यू यहाँ पर डाले हैं और कुछ भी नहीं। तो देख लीजिए, किसी को लिखना है कुछ तो आप लिख सकते हैं, ऑब्जेक्टिव में सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा आपका।
लिखने के लिए समय चाहिए तो आप बता सकते हैं, घर पे जाके वीडियो भी दोबारा देख सकते हैं, ये भी एक ऑप्शन है, बेस्ट ऑप्शन तो वही है, बाकी आपकी मर्जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि धारा और विभवांतर के बीच कलांतर फाई हो। अब ये भी क्वेश्चन कोई बनाने वाला है, ये तो मुझे लग रहा है रिपीट हो रहा है। आपको कलांतर दे दिया फाई, तो पूछ रहा है पावर फैक्टर क्या होगा। पावर फैक्टर का फॉर्मूला पूछ रहा है, इसका सीधा मतलब है। तो पावर फैक्टर का फॉर्मूला क्या होता है, कॉस फाई। तो क्या मिल जाएगा ऑप्शन बी, रेड कलर में लिखा हुआ है। तो पावर फैक्टर का formula cos phi, answer B correct है, सभी लोग देख लीजिए। धारा और विभवांतर के बीच का कलांतर फाई, तो पावर फैक्टर कॉस फाई, शक्ति गुणांक कॉस फाई। आगे बढ़ें, निम्नलिखित में से किसके लिए संधारित्र अनंत प्रतिरोध की तरह काम करेगा। ये क्वेश्चन मुझे लग रहा है बार बार क्यों आ जा रहा है, क्वेश्चन ही इतनी बार है इसमें। ये भी सेम क्वेश्चन देखिए, एक ही क्वेश्चन बार बार पूछा गया है, इसलिए दो तीन बार क्वेश्चन मिल जाएगा इसमें। तो ये भी देखिए, इससे पहले भी था ये क्वेश्चन सत्रह में, सत्रह के बाद ये देखिए छियानवे का है, पंद्रह का है, तो ये बार बार क्वेश्चन आता है, इसलिए बार बार यहाँ पर ऑप्शन में है। ये भी क्वेश्चन आपको पिछले ही क्लास में करा चुके थे कि एल आर सर्किट में अगर आर का वैल्यू ओमेगा एल हो तो पावर फैक्टर क्या होगा, देख लीजिए इसको। और अगर लगे दोबारा बताने की आवश्यकता है तो बताइए हमको, दोबारा दोबारा बताने की आवश्यकता नहीं है। ये भी क्वेश्चन आपका है, एल सी आर परिपथ में एनर्जी का लॉस किसमें होता है, रेसिस्टेंस में होता है, क्योंकि अभी बताया था कि प्रेरक का और कैपेसिटर का पावर फैक्टर क्या होगा, जीरो। पावर फैक्टर जीरो, तो इसका जो लॉस होगा, एनर्जी बराबर क्या होता है, एनर्जी बराबर होता है I R M S E R M S into cos phi. Cos phi को ही तो पावर फैक्टर कहते हैं, ये क्या है, पावर फैक्टर। तो अगर किसी का पावर फैक्टर जीरो है तो उसका एनर्जी लॉस भी क्या होगा, जीरो होगा। तो अगर पूछे कि इंडक्टेंस में, प्रेरक में पावर क्या होगा, एनर्जी लॉस जीरो, कैपेसिटर में पावर लॉस क्या होगा, जीरो, संधारित्र जिसको बोलते हैं, कंडेंसर बोलते हैं, लेकिन रेसिस्टेंस का पावर फैक्टर वन होता है, इसमें एनर्जी लॉस होगा और मैक्सिमम होगा। नेक्स्ट, प्रतिदीप्ति लैंप में चौक का उद्देश्य क्या होता है, करंट को कंट्रोल करना, ये भी हो चुका है।
चलिए ये क्वेश्चन था, प्रतिदीप्ति लैंप में क्या काम होता है चौक कॉइल का? करंट को कंट्रोल करना, क्योंकि चौक कॉइल क्या है? प्रेरक है। चौक कॉइल प्रेरक है। अब प्रेरक होता है तो पावर लॉस तो नहीं करता है, पावर जीरो, लेकिन ये रेसिस्टेंस, अपना रेसिस्टेंस वो सर्किट में अप्लाई करता है। रेसिस्टेंस अगर प्रतिरोध बढ़ेगा तो क्या होगा? करंट का वैल्यू कम होगा, तो करंट को कम करता है लेकिन एनर्जी लॉस नहीं करता है। इसलिए हम बोलते हैं प्रतिदीप्ति लैंप एनर्जी बिना कंज्यूम किए ये करंट को कम कर सकता है। Next, phase difference between voltage and current in capacitor. एक संधारित्र में धारा और विद्युत वाहक बल के बीच का कलांतर क्या होता है? ये कितनी दफा आपको ऑलरेडी बता चुके हैं, ग्राफ भी बनाकर ये बताया मैंने अभी कुछ देर पहले ही, तो आप इसको फिर से देखिए क्या है कंसेप्ट। पूछ रहा है एक ये मान लीजिए कैपेसिटर है, इसको हमने एसी सोर्स दे दिया। एसी सोर्स देने के बाद इसमें करंट क्या होगा, करंट इधर जाएगा और वोल्टेज इधर रहेगा। तो करंट और वोल्टेज के बीच का कोण कितना होता है, 90 डिग्री। करंट लीड करता है, वोल्टेज लैग करता है, करंट आगे आगे चलता है, वोल्टेज पीछे चलता है। करंट कितना आगे चलता है, 90 डिग्री। और वोल्टेज और करंट के बीच जितना गैप होता है उसको बोलते हैं कलांतर। और ये कलांतर है, कितना होता है कलांतर, 90 डिग्री। कलांतर 90 तो पावर फैक्टर क्या होता है, जीरो। ये हो जाएगा 90 डिग्री आंसर। नेक्स्ट, एलसीआर परिपथ में धारितीय प्रतिघात कब होगा? धारितीय प्रतिघात, देखिए एलसीआर परिपथ में अगर मैं बात करूं, क्वेश्चन पढ़िए आप तब तक। अब कह रहा है एलसीआर परिपथ, देखिए एलसीआर परिपथ अभी ये अनडिफाइंड है कि इसका प्रॉपर्टीज कैसा होगा, धारितीय जैसा होगा या प्रेरकीय जैसा होगा, ये कब बताएगा? तो देखिए, अगर प्रेरणिक प्रतिघात का मान ज़्यादा हो धारितीय प्रतिघात से तो इस एलसीआर परिपथ का प्रॉपर्टीज क्या होगा, प्रेरणिक जैसा होगा, प्रेरणिक जैसा होगा। अगर प्रेरणिक प्रतिघात ज़्यादा है धारितीय प्रतिघात से तो एलसीआर परिपथ कैसा बिहेव करेगा, प्रेरणिक जैसा, प्रेरणिक जैसा। लेकिन, लेकिन एक्ससी का मान ज़्यादा हो एक्सएल से, मतलब ये ज़्यादा हो, क्या मैं बोल रहा हूँ कि अगर एक्ससी का मान ज़्यादा हो एक्सएल से तो ये कैसा व्यवहार करेगा, देखिए धारितीय प्रतिघात ज़्यादा, ज़्यादा है तो ये कैसा व्यवहार करेगा, धारितीय परिपथ जैसा व्यवहार करेगा, धारितीय परिपथ। तो अगर पूछे कि धारितीय परिपथ अगर एलसीआर धारितीय परिपथ जैसा व्यवहार कर रहा है, इसका मतलब उसका एक्ससी का मान धारितीय प्रतिघात का मान ज़्यादा है प्रेरणिक प्रतिघात से। अगर लिखे कि प्रेरणिक जैसा व्यवहार कर रहा है, इसका मतलब प्रेरणिक प्रतिघात का मान ज़्यादा है। तो यही दोनों डिफाइन करता है कि कौन सा प्रॉपर्टी शो करेगा एलसीआर। एलसीआर धारितीय जैसा होगा या एलसीआर प्रेरणिक जैसा होगा, वो कौन डिफाइन करेगा, ये वाला टर्म। तो अगर प्रेरणिक प्रतिघात ज़्यादा है तो एलसीआर परिपथ प्रेरणिक प्रतिघात ज़्यादा होने पर प्रेरणिक जैसा व्यवहार करेगा। अगर एलसीआर परिपथ का एक्ससी का मान धारितीय प्रतिघात ज़्यादा है तो एलसीआर परिपथ धारितीय जैसा व्यवहार करेगा। इसमें कैसा पूछ रहा है, धारितीय कब होगा, धारितीय कब होगा जब एक्ससी का मान ज़्यादा हो, प्रेरणिक कब होगा जब एक्सएल का मान ज़्यादा हो। तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और एक्सएल का मान एक्ससी के बराबर हो, एक्ससी का मान एक्ससी के बराबर हो, तो इसको बोलते हैं रिजोनेंस। और रिजोनेंस में क्या होता है, शुद्ध प्रतिरोधीय परिपथ के जैसा काम करता है, प्रतिरोधीय परिपथ हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए में प्रतिरोधीय, ऑप्शन नंबर क्या होगा प्रेरणकीय, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पढ़िए। एलसीआर परिपथ में प्रतिरोध बढ़ाने पर क्वालिटी फैक्टर का मान क्या होता है?
चलिए, तो एलसीआर परिपथ में पूछ रहा है क्वालिटी फैक्टर, अनुनाद का क्वालिटी फैक्टर। तो क्या होगा? क्वालिटी फैक्टर जो होता है, क्वालिटी फैक्टर क्या होता है? एक्स एल बटे क्या, मतलब इंडक्टर के क्रॉस वोल्टेज बटे पूरे परिपथ का वोल्टेज, परिपथ का वोल्टेज। अब क्वालिटी फैक्टर, परिपथ का वोल्टेज कितना किसके बराबर, प्रतिरोध के क्रॉस जो होगा, प्रतिरोध के अक्रॉस जो होता है वोल्टेज उसके बराबर, ये बताए हुए थे। अब अगर आप किस चीज़ को बढ़ा रहे हैं, प्रतिरोध का मान बढ़ा रहे हैं। अगर प्रतिरोध का मान बढ़ा रहे हैं तो देखिए एक्स एल मतलब voltage across inductor voltage, voltage of across resistance. अब वोल्टेज बराबर क्या होता है, आई इंटू आर. तो आई इंटू आर के जगह क्या लिखेंगे, एक्स एल लिखेंगे यहाँ पर, एक्स एल, यहाँ पर आर के जगह आई इंटू आर लिखेंगे। अगर आप ये क्वालिटी फैक्टर है, क्वालिटी फैक्टर बराबर क्या सिखाए थे कि इंडक्टर के क्रॉस वोल्टेज बटे रेसिस्टेंस या सर्किट का वोल्टेज। चूँकि इंडक्टर और कैपेसिटर वोल्टेज एक दूसरे को कैंसिल आउट करता है, तो जो सर्किट का वोल्टेज होगा वो रेसिस्टेंस के बराबर होगा, तो रेसिस्टेंस का वोल्टेज लिख सकते हैं। क्वालिटी फैक्टर और वी एल या वी सी बटे वी आर. अब वी एल को I into X L, V R को आई इंटू आर. अब अगर प्रतिरोध को बढ़ाते हैं तो नीचे वाला बढ़ेगा, ये टर्म नीचे वाला बढ़ेगा तो क्वालिटी फैक्टर क्या होगा, घटेगा। तो अगर लिखें कि रेसिस्टेंस को बढ़ा रहे हैं तो क्वालिटी फैक्टर क्या होगा, तो क्वालिटी, क्वालिटी फैक्टर का मान घटेगा। अगर प्रेरक को बढ़ा रहे हैं, प्रेरकत्व तो बढ़ा रहे हैं, प्रेरक को बढ़ा रहे हैं या प्रेरणिक प्रतिघात को बढ़ा रहे हैं तो उस केस में क्वालिटी फैक्टर का मान बढ़ेगा। इसी को आप याद रखिएगा। दोलनी का प्राकृतिक आवृत्ति पूछ रहा है तो ये कई बार हो गया है। ओमेगा दोलनी के लिए ओमेगा का मान one by under root L C, और आवृत्ति रहता तो one by two pi under root L C. ये बात आपको याद रखना है। इस क्वेश्चन को पढ़िए, इस क्वेश्चन को पढ़ा जाए। धारिता सी के एक संधारित्र का प्रतिघात एक्स है। यदि आवृत्ति और धारिता दोनों को दोगुना कर दिया जाए तो धारितीय प्रतिघात क्या होगा?
थोड़ा सा दो लाइन छूटा हुआ है, दो लाइन नहीं, दो तीन वर्ड। धारितीय प्रतिघात क्या होगा पूछ रहा है। आप इसको, मैं पूरा का पूरा तीन मिनट का समय दे रहा हूँ, फटाफट इसको सॉल्व कीजिए, देखते हैं कितने बच्चे बना पाते हैं। आप फटाफट इसको सॉल्व कीजिए अभी का भी और बताइए क्या होगा धारितीय प्रतिघात का मान। कुछ भी नहीं है, एक फॉर्मूला और आंसर। कितने बच्चे बना पाते हैं वो हम देखना चाहते हैं। क्या बन गया सबसे? सभी बच्चों से बन गया? फटाफट बताइए, फटाफट बताइए, बना या नहीं, बना या नहीं बना? कुछ भी नहीं है, फॉर्मूला लिखिए, आंसर आ जाएगा। देखिए ध्यान से, आप एक बार कैलकुलेशन कीजिए, कोई बच्चे पेन नहीं चला रहे हैं, ऐसे में कैसे काम चलेगा? पेन चलाइए अपना अपना, इसलिए बोले हैं कॉपी पास में रखने के लिए। मैक्सिमम क्वेश्चन तो देख के ही आंसर दे सकते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन के लिए आपको कॉपी पास में रखना चाहिए। चलिए सॉल्व करें इसको। क्या है? धारिता सी के एक संधारित्र का प्रतिघात। अब प्रतिघात क्या होता है आपको तो समझ में आ रहा है ना। प्रतिघात, धारितीय प्रतिघात क्या होता है? एक्स सी का मान वन बटे ओमेगा इंटू सी के बराबर है, राइट। इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं।
अब आवृत्ति और धारिता दोनों को दुगुना कर दे। आवृत्ति की जगह क्या कर दिए, दो आवृत्ति कर दिए, और धारिता की जगह क्या कर दिए, टू इंटू सी कर दिए, मतलब इसको थोड़ा चेंज कर दीजिए। अब एक्स सी का मान क्या हो जाएगा, वन बटे omega, omega into C, omega की जगह क्या डाले, टू सी, टू ओमेगा। अब धारित्य प्रतिघात भी चेंज हो जाएगा, इसका नाम एक्स डैश दे दीजिए, इंटू सी के जगह अब क्या डालेंगे, टू सी डालेंगे, टू सी बराबर वन बटे टू इंटू टू क्या हो जाएगा, फोर ओमेगा सी। और वन बटे ओमेगा सी का मान किसके बराबर है, एक्स सी के, तो वन बटे ओमेगा सी के जगह हम क्या लिख सकते हैं, एक्स सी लिख सकते हैं, तो वन बटे एक्स इंटू सी, तो क्या मिल जाएगा एक्स डैश, मतलब नया जो धारितीय प्रतिघात है वो पुराने का वन बटे फोर है। अब पुराने का मान एक्स दिया है तो एक्स लिखेंगे, यहाँ क्या दिया है, एक्स दिया है, तो एक्स बटे फोर आ जाएगा answer. Option number C correct है। कोई कंफ्यूजन है तो बताइए, कुछ भी नहीं कर रहे हैं भाई, बस ओमेगा का वैल्यू क्या कर दिए, दो गुना, सी का वैल्यू भी दो गुना, तो दो गुना नीचे में दो इंटू दो चार, नीचे में चार आ जाएगा, तो चार नीचे में आ गया, तो जो ओरिजिनल था उसका वन बाई फोर्थ पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, कोणीय आवृत्ति ओमेगा वाले प्रत्यावर्ती धारा परिपथ एल में प्रेरकत्व वाले प्रेरक द्वारा उत्पन्न प्रेरणिक प्रतिघात का मान होगा। प्रेरणिक प्रतिघात पूछ रहा है भाई मेरे शेर, देखो ना प्रेरणिक प्रतिघात एक्सएल का मान क्या मैं सिखाया, एक्सएल बराबर ओमेगा इंटू एल। कितनी बार बनवाओगे एक ही क्वेश्चन को, एक ही क्वेश्चन को बार बार बना के मैं भी थक गया, मुझे भी लग रहा है कि कितना रिपीट हो रहा है क्वेश्चन, लेकिन देखिए कितना इंपॉर्टेंट है वो, देखिए कितना महत्वपूर्ण है कि बार बार ये क्वेश्चन आ रहा है। फिर भी कुछ बच्चे का दिमाग अगर नहीं खटक रहा है, नहीं जागृत हो रहा है, अभी भी सोया हुआ है, तो ऐसे बच्चों के लिए मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। इसलिए जानबूझ के मैं इतना बार इस क्वेश्चन को डाला, हटाया नहीं कि भाई ये क्वेश्चन बार बार आ रहा है, इसका मतलब इस क्वेश्चन को रहने देना है, ताकि बच्चे को ये तो लगे कि भाई इतना क्वेश्चन इतना बार क्यों पूछ रहा है ये question. Power factor, power factor क्या, तो पावर फैक्टर क्या होगा, पावर फैक्टर बराबर, पावर फैक्टर बराबर क्या होता है, कॉस फाई, और कॉस फाई बराबर क्या होता है, आर बटे जेड। अब देखिए आर बटे जेड, आर क्या है, आर तो प्रतिरोध है, आर क्या है, आर प्रतिरोध है, तो प्रतिरोध में जो ऊर्जा खर्च होगा वो क्या कहलाएगा, वास्तविक, तो इसको बोलेंगे वास्तविक शक्ति बटे, ये तो क्या है, ये तो प्रेरणिक का भी है, इसमें क्या है, पूरा का पूरा एनर्जी कंज्यूम नहीं होगा, इसको बोलेंगे काल्पनिक शक्ति।
काल्पनिक। आप बोलोगे शक्ति कैसे आ गया, तो आई स्क्वायर आर बटे आई स्क्वायर जेड, ऊपर नीचे क्या कीजिए, आई आर स्क्वायर से गुना कर दीजिए तो आई स्क्वायर आर हो गया, आई स्क्वायर जेड हो गया। ये आर आई स्क्वायर आर क्या है, वास्तविक शक्ति हो गया, और ये काल्पनिक जैसा दिख रहा है। तो सिंपली फॉर्मूला याद रखिए, पावर फैक्टर बराबर क्या होगा, वास्तविक शक्ति बटे काल्पनिक शक्ति, और वास्तविक को यहाँ लिखा है ट्रू बटे एपरेंट, ट्रू एवरेज पावर बटे एपरेंट एवरेज पावर। नेक्स्ट, अब ट्रांसफार्मर से कुछ क्वेश्चन आपके पास देखने को मिलेगा। ट्रांसफार्मर पर आधारित जितने ऑब्जेक्टिव हैं मैक्सिमम वो सब रहेगा, तो आप इसको देखिए एक बार और बताइए क्या पल्ले पड़ रहा है। ट्रांसफार्मर में पूछ रहा है ऊर्जा का उष्मा में रूपांतरण क्या कहलाता है, तो ऊर्जा का उष्मा ऊर्जा में रूपांतरण क्या कहलाता है, कॉपर लॉस कहलाता है। अब ये कैसे होता है वो देखिए थोड़ा सा। <clears throat> अब ट्रांसफार्मर में एक प्राइमरी वाइंडिंग और एक सेकेंडरी वाइंडिंग, यही ना होता है। ट्रांसफार्मर में एक प्राइमरी में वाइंडिंग, एक सेकेंडरी में वाइंडिंग। और प्राइमरी वाइंडिंग किससे बना होता है, हमको लॉस को कम करने के लिए कॉपर से बनाते हैं, सेकेंडरी भी कॉपर से बनाते हैं। और आप जानते हैं कॉपर भी दूध का धुला नहीं है, इसमें कुछ ना कुछ प्रतिरोध होता है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल प्रतिरोध नहीं होता है, प्रतिरोध कुछ ना कुछ होता है। अब कुछ ना कुछ प्रतिरोध होता है तो कुछ ना कुछ ऊर्जा का लॉस ये करेगा, और कुछ ना कुछ ऊर्जा का लॉस करेगा तो ये ऊर्जा कहाँ दिखेगा, उष्मा के रूप में। ये ऊर्जा किस में दिखता है, उष्मा के रूप में दिखता है, और ये ट्रांसफार्मर को क्या कर देता है, गर्म कर देता है। तो वही बात लिखा हुआ है कि विद्युत ऊर्जा का उष्मा, विद्युत ऊर्जा किस में बदला, उष्मा ऊर्जा में बदला, और ये उष्मा ऊर्जा में बदलने को क्या बोलते हैं, कॉपर लॉस कहते हैं। यहाँ जो एनर्जी का लॉस हो रहा है क्या कहलाएगा, कॉपर लॉस कहलाएगा। यही लिखा हुआ है कि कॉपर लॉस विद्युत ऊर्जा का उष्मा ऊर्जा में परिवर्तन कॉपर लॉस होता है। नेक्स्ट, ट्रांसफार्मर के क्रोड को परतदार बनाते हैं क्यों? ट्रांसफार्मर के कोर को परतदार इसीलिए बनाते हैं क्योंकि यहाँ पर लॉस कम हो सके। कौन सा लॉस? ईडी करंट लॉस कम हो सके। ईडी करंट लॉस को बचाने के लिए हम लोग इसकी जो अंदर के पट्टी होती है उसको पतले पतले स्ट्रिप में बनाते हैं। पतले पतले स्ट्रिप में बनाने के कारण उसमें ईडी करंट का फ्लो छोटा सर्कल में हो पाता है या बहुत कम हो पाता है, और बहुत कम होगा तो यहाँ पर लॉस बचेगा। तो अगर पूछता कि ट्रांसफार्मर के क्रोड को परतदार बनाते हैं क्यों, तो हम बोलते ईडी करंट लॉस को बचाने के लिए। आगे भी ऑप्शन आएगा इस चीज़ का।
ट्रांसफार्मर का इस क्वेश्चन को पढ़िए पहले, ट्रांसफार्मर का कार्य क्या है। क्वेश्चन को आप नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ आंसर समझेंगे तो आपको लगेगा कितना हलवा प्रश्न है, आंसर ऐसे है जी, लेकिन ऐसा नहीं है। आप क्वेश्चन पढ़ने के बाद आप दिमाग लगाइए, आपका दिमाग नहीं लगेगा। अगर उसके बाद हम बताते हैं तो आपको अच्छे से समझ में आएगा कि अच्छा ऐसा भी हो सकता है क्या। तो फटाफट क्वेश्चन को पढ़ डालिए अभी, जल्दी जल्दी क्वेश्चन को पढ़िए, जल्दी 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 जल्दी। ट्रांसफार्मर के लिए निम्नलिखित में से कौन सही है? क्या करता है ट्रांसफार्मर? डीसी को डीसी या एसी को डीसी में बदलता है। मैंने कब बताया कि ट्रांसफार्मर एसी को डीसी में बदलता है? ट्रांसफार्मर एसी को डीसी में नहीं बदलता है, उसको इन्वर्टर कहते हैं। इसके बाद क्या ये डीसी को एसी में बदलता है? वो भी गलत बात है, डीसी को एसी में नहीं बदलता है। तीसरा, इंक्रीज डिक्रीज वोल्टेज करंट, तो बिल्कुल सही है। ट्रांसफार्मर दो प्रकार के, स्टेप अप स्टेप डाउन, ऊंचाई अपचाई। ऊंचाई का काम है वोल्टेज को बढ़ाना, और जहां वोल्टेज बढ़ाएगा वहां करंट कम होगा। मैं सिखाया था, मैं सिखाया था ट्रांसफार्मर के लिए, और मैं बोला था इसको सुगा मैना तोता की तरह याद करो। ई वन बटे ई टू बराबर एन वन बटे एन टू बराबर आई टू बटे I one. देखिए क्या है, प्राथमिक का वोल्टेज बटे सेकेंडरी का वोल्टेज बराबर प्राथमिक में कुंडली की संख्या मतलब टर्न्स की संख्या बटे सेकेंडरी, वहां वन यहाँ वन बराबर करंट ऊपर में है दो नीचे में है वन, प्राथमिक बटे सेकेंडरी का वोल्टेज बराबर दूसरा का करंट बटे प्राथमिक करंट, प्राथमिक में वोल्टेज बटे द्वितीयक में वोल्टेज बराबर द्वितीय कुंडली में करंट बटे प्राथमिक कुंडली में करंट, करंट उल्टा है। तो जो ट्रांसफार्मर वोल्टेज को बढ़ाएगा वो करंट को घटाएगा, करंट कम होगा उसमें। तो ट्रांसफार्मर का काम है वोल्टेज को बढ़ाना या घटाना, करंट को बढ़ाना या घटाना। ये भी ऑप्शन आप देख लीजिए, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, लिखा हुआ यहाँ पर ईडी करंट को भंवर धारा कहते हैं। तो ट्रांसफार्मर के क्रोड को परतदार बनाते हैं, क्यों बनाते हैं? अभी बताया कि ट्रांसफार्मर के क्रोड को परतदार बनाते हैं भंवर धारा ईडी करंट लॉस से बचने के लिए, ईडी करंट लॉस को कम करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, परतदार बनाते हैं। आप क्वेश्चन को पढ़िए अच्छे से और सभी ऑप्शन को पढ़िए और फिर बताइए क्या चल रहा है। क्वेश्चन पढ़िए, ऑप्शन पढ़िए, फटाफट पढ़िए, फटाफट।
चलिए next question, the device that increases AC voltage is called. उपकरण जो वोल्टता को बढ़ा देता है क्या कहलाता है? तो वोल्टता को बढ़ाने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? स्टेप अप ट्रांसफार्मर, जिसको उच्चाई, उ च च, उच्चाई ट्रांसफार्मर कहते हैं। क्या ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और जो वोल्टेज को घटाता है उसको बोलते हैं स्टेप डाउन अपचाई ट्रांसफार्मर, ऑप्शन नंबर बी है अपचाई। और ऊंचाई में वोल्टेज बढ़ाता है, फिर से मैं बोल रहा हूँ, ऊंचाई transformer, step up transformer voltage बढ़ाता है लेकिन वो करंट को घटाता है। ऊंचाई ट्रांसफार्मर वोल्टेज बढ़ाता है लेकिन करंट को घटाता है। अपचाई ट्रांसफार्मर वोल्टेज को घटाता है लेकिन करंट को बढ़ाता है। तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए। देखिए यहाँ पर आ गया स्टेप डाउन। स्टेप डाउन क्या करता है? तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर के बारे में क्या बताया? वोल्टेज को बढ़ाता है, करंट को घटाता है। स्टेप डाउन अपचाई ट्रांसफार्मर, अपचाई मतलब घटाना, तो किसको घटाना? वोल्टेज को। वोल्टेज घटेगा लेकिन करंट बढ़ेगा, करंट का रिवर्स रिलेशन। इस चीज को याद रखिएगा। मैं फिर से बता रहा हूं, ऊंचाई, ऊंचाई ट्रांसफार्मर ये क्या करता है? वोल्टेज को बढ़ाता है लेकिन करंट को घटाता है। दूसरा है अपचाई, अपचाई मतलब स्टेप डाउन। अपचाई ट्रांसफार्मर क्या करता है? वोल्टेज को घटाता है लेकिन करंट को बढ़ाता है, करंट को बढ़ाता है।
प्रत्यावर्ती विभव पर एक दिष्ट धारा उत्पन्न करने वाले, हाँ। अब इस एसी सोर्स को, एसी सोर्स को डीसी में बदलने के लिए, एसी सोर्स को डीसी में बदलने के लिए हम लोग रेक्टिफायर का उपयोग करते हैं। रेक्टिफायर, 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 ये सब पढ़ेंगे मॉडर्न PHYSICS में कि एसी को डीसी में बदलने के लिए हम लोग रेक्टिफायर का उपयोग करते हैं। एसी को डीसी में बदलने के लिए रेक्टिफायर का उपयोग करते हैं। रेक्टिफायर डायोड जैसा होता है, तो एसी डीसी में बदलने के लिए रेक्टिफायर का उपयोग करते हैं। इसी को आप अभी से याद रखिए, लेकिन हम लोग पढ़ेंगे मॉडर्न PHYSICS अच्छे से उसको। चलिए, ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर का कार्य सिद्धांत किस पे आधारित है? तो ट्रांसफार्मर का कार्य सिद्धांत किस पे आधारित है? अन्योन्य प्रेरण पे। क्योंकि देखिए इसमें क्या होता है, इसमें प्राथमिक कुंडली, द्वितीय कुंडली। अब प्राथमिक कुंडली क्या करेगा, चुंबकीय, यहाँ पर एसी सोर्स है तो एसी सोर्स में चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन होता रहेगा, तो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा, यही फ्लक्स यहाँ जाएगा और प्राथमिक में करंट को चेंज करने से दूसरे कुंडली में क्या होगा, ईएमएफ बनेगा। प्राथमिक कुंडली में एसी सोर्स है, यहाँ करंट सब चेंज हो रहा है, करंट चेंज होगा तो प्राथमिक कुंडली का चुंबकीय क्षेत्र चेंज होगा, यही चुंबकीय क्षेत्र दूसरे में भी गया है, तो प्राथमिक में करंट को चेंज करने से दूसरे में भी चुंबकीय फ्लक्स में चेंज आएगा और यहाँ पर ईएमएफ बनेगा। इसीलिए हम बोलते हैं अन्योन्य प्रेरण पे, क्योंकि एक कुंडली में धारा को परिवर्तन करने से दूसरे कुंडली में ईएमएफ बनता है, इस प्रोसेस को अन्योन्य प्रेरण कहते हैं। एक कुंडली में परिवर्तन कर रहे हैं लेकिन उसके निकटवर्ती दूसरे कुंडली में ईएमएफ वोल्टेज बन रहा है, इसको बोलते हैं अन्योन्य प्रेरण। तो अन्योन्य प्रेरण पे आधारित है ये, इसको आप अच्छे से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तब तक पढ़िए इसको, अगला क्वेश्चन पढ़ डालिए। ट्रांसफार्मर में क्या परिवर्तन नहीं हो रहा है, इनमें से कौन सा टर्म ट्रांसफार्मर में चेंज नहीं होता है? मैं पिछले दिन एक अभी चैप्टर नंबर 9 में मैं बता रहा था, चैप्टर नंबर 9 में मैं बताया पिछले क्लास में कि आवृत्ति, आवृत्ति किस पे निर्भर करता है? स्रोत पे। आवृत्ति निर्भर करता है स्रोत पे, स्रोत वही आवृत्ति वही। स्रोत में अगर कोई चेंज नहीं हो रहा तो आवृत्ति में भी कोई चेंज नहीं होगा। और स्रोत मतलब जनरेटर, जनरेटर का स्पीड, तो अगर जनरेटर या जहाँ से बनता है स्रोत, एसी, एसी जहाँ से बनता है, तो स्रोत में चेंज नहीं तो आवृत्ति में चेंज नहीं। लेकिन ट्रांसफार्मर तो थोड़ा ना स्रोत है, ट्रांसफार्मर स्रोत नहीं है, ये डिवाइस है जो कन्वर्ट करता है यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, बदलता है, कम ज़्यादा करता है, तो स्रोत नहीं है। ट्रांसफार्मर स्रोत इसलिए नहीं है कि खुद उत्पन्न नहीं करता, ये आते हुए एसी को ही थोड़ा सा परिवर्तन कर देता है।
तो ये स्रोत नहीं है, और स्रोत नहीं है तो आवृत्ति में कोई चेंज नहीं होगा, क्योंकि आवृत्ति में चेंज कौन कर सकता है, स्रोत। तो स्रोत कहाँ है, तो स्रोत इसका है वहाँ पर जहाँ ये जनरेट होता है, जैसे जनरेटर हो गया या बिजली गवर्नमेंट का जहाँ बनता है, प्लांट जहाँ होता है, कोल प्लांट वहाँ पर। तो ये थर्मल प्लांट जैसे है, थर्मल प्लांट हो गया, थर्मल प्लांट यहाँ पर बनता है, तो ये तो हमारा स्रोत नहीं है। तो ट्रांसफार्मर क्या परिवर्तन नहीं कर सकता है, आवृत्ति। आवृत्ति में चेंज ट्रांसफार्मर नहीं ला सकता है, सिर्फ वोल्टेज में ला सकता है, करंट में ला सकता है, इन सब में चेंज ला सकता है, बाकी आवृत्ति में कोई चेंज नहीं आएगा। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए ऑप्शन नंबर इसमें बताइए, एक परिमापित्र को क्रोड परतदार बनाया जाता है ताकि, मतलब एक ट्रांसफार्मर को परतदार क्यों बनाते हैं, कोर, ट्रांसफार्मर के कोर को परतदार क्यों बनाते हैं, किससे बचाने के लिए, फटाफट आंसर दीजिए। तो इसको सॉल्व नहीं करेंगे क्योंकि इससे पहले भी इसको बता चुका हूँ कई बार। क्या बताया कि परतदार बनाते हैं ताकि ईडी करंट लॉस, ईडी मतलब भंवर धारा, भंवर धारा हानि को क्या कर सकें, हानि को कम कर सकें, कम कर सकें। नेक्स्ट, किसी अपचायी ट्रांसफार्मर, इसके साथ ढेर सारा कंसेप्ट मैं यहीं पे लिख देता हूँ। चलिए अब यहाँ पर अपचायी, अपचायी नहीं, पहले ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर का ये प्राथमिक कुंडली, ट्रांसफार्मर का ये सेकेंडरी कुंडली। मान लीजिए ट्रांसफार्मर में वोल्टेज है वी वन, ट्रांसफार्मर का करंट है I one और ट्रांसफार्मर में फेरों की संख्या एन वन। ट्रांस, ये प्राथमिक है, प्राथमिक, ये द्वितीयक है, द्वितीयक, द्वितीयक में वोल्टेज वी टू, करंट मान लीजिए आई टू और इसमें फेरों की संख्या एन टू। तो अब ट्रांसफार्मर दो प्रकार का होता है, दो प्रकार में एक है ऊंचाई, ऊंचाई। अब ऊंचाई का बात कीजिए स्टेप अप में, तो स्टेप अप में ऊंचाई मतलब उच्च जाना, उच्च देखते हैं उच्च है, ऊंचाई, उच्च मतलब बढ़ना, तो क्या बढ़ना, वोल्टेज बढ़ेगा, वोल्टेज बढ़ जाएगा। कौन सा वोल्टेज बढ़ेगा, तो we to जो हमको चाहिए वो we to voltage बढ़ जाएगा। तो ऊंचाई ट्रांसफार्मर में वोल्टेज बढ़ गया तो वोल्टेज बढ़ गया। अब वोल्टेज तब बढ़ेगा जब फेरों की संख्या क्या हो, ज़्यादा हो, क्योंकि वोल्टेज का अनुपात बराबर फेरों का अनुपात होता है। तो अगर ई टू बटे ई वन कर देते हैं, ई टू बटे ई वन बराबर एन टू बटे एन वन।
तो अगर आपको वोल्टेज ये ज़्यादा चाहिए तो ये फेरों की संख्या क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा। तो ऊंचाई ट्रांसफार्मर में वोल्टेज बढ़ जाता है, वोल्टेज बढ़ेगा तो उसके लिए फेरों की संख्या ज़्यादा होगा। तो पूछ रहा है ऊंचाई ट्रांसफार्मर में फेरों की संख्या यहाँ ज़्यादा होगा इससे, मतलब एन टू का मान ज़्यादा होगा किससे, एन वन से, ये पूछा। तो वोल्टेज बढ़ा, फेरों की संख्या बढ़ा, लेकिन करंट का मान घटा। तो पूछता करंट कौन सा ज़्यादा होगा, तो करंट यहाँ से घट जाएगा, मतलब आई वन का मान ज़्यादा होगा किससे, आई टू से। तो वोल्टेज का मान ज़्यादा है, वोल्टेज ऊंचाई में वोल्टेज ज़्यादा है प्राथमिक से ज़्यादा सेकेंडरी में, नंबर ऑफ टर्न्स की संख्या भी सेकेंडरी में ज़्यादा है, लेकिन सेकेंडरी में करंट कम है। अब आप बात आती है अपचाई की। अपचाई में क्या होगा, सेम इसका उल्टा, वोल्टेज को घटाने का काम करेगा। तो वोल्टेज यहाँ से घट जाएगा, मतलब यहाँ का ज़्यादा होगा, तो वोल्टेज वी वन ज़्यादा होगा वी टू से, और वी वन ज़्यादा है इसका मतलब एन वन ज़्यादा होगा, एन वन ज़्यादा होगा किससे, एन टू से। और देखिए वोल्टेज का उल्टा करंट, तो अगर वी वन ज़्यादा है वी टू से, इसका मतलब जरूर इसका उल्टा होगा, आई टू का मान ज़्यादा होगा किससे, I one से। इतना रिलेशन आपको याद रखना है। चलिए तीन चार क्वेश्चन है। डायनेमो का कार्य सिद्धांत किस पर आधारित है ये पूछ रहा है। तो इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर जो भी कंसेप्ट मैं बताया, घर पे जाके अच्छे स्टूडेंट जो होंगे इसको दस बार देखेंगे, इस इतने चीज़ को दस बार इसको पढ़ेंगे और यहीं से दिमाग में बैठा लेंगे, यहाँ से पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा कि ट्रांसफार्मर का क्या है एक्चुअली में काम। तो यहाँ इस कंसेप्ट को आप दस बार देखिए कम से कम, जो स्टूडेंट होगा पढ़ने वाला उसको दस बार देखेगा कि एक साथ यहाँ पे हम सब डिस्कस कर लिए, ऊंचाई क्या है, अपचाई क्या है, ऊंचाई का क्या कंडीशन है, अपचाई का क्या कंडीशन है, यहाँ ई टू बटे वन और एन टू बटे एन वन और I one बटे आई टू, ये भी देख लीजिए ताकि सारा का सारा कंसेप्ट एक साथ क्लियर हो जाए। तो ये सब है, इसको घर पे जाके देखिएगा दो तीन बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस चैप्टर का नहीं है लेकिन फिर भी देख लीजिए। क्वेश्चन क्या है, डायनेमो का कार्य सिद्धांत किस पर आधारित है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे। डायनेमो का कार्य सिद्धांत इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे आधारित है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित है, ये पिछले चैप्टर का है। अब लंबी दूरी तक अगर हमको भेजना है, देखिए अगर एसी सोर्स को जैसे जयनगर से, जयनगर से बासोपट्टी भेजना है, बासोपट्टी, तो हम इसको कम वोल्टेज पे नहीं भेज सकते हैं, कम वोल्टेज पे नहीं भेज सकते हैं, क्योंकि अगर मान लो सौ वोल्टेज को यहाँ से यहाँ भेजे तो सौ वोल्टेज यहाँ जयनगर में है, बासोपट्टी आते आते वो जीरो हो जाएगा, जीरो दो चार हो जाएगा, तो हमारे काम का नहीं रहेगा। तो हमको वोल्टेज में लॉस यहाँ पर बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो क्या करेंगे, इसको हाई वोल्टेज जैसे तैंतीस हज़ार वोल्टेज, तैंतीस हज़ार वोल्टेज को भेजेंगे तो तैंतीस हज़ार में से थोड़ा सा कम भी हो गया, मान लो तीस हज़ार बच गया, तो तीस हज़ार का उपयोग हम लोग कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार। तो लंबी दूरी तक विद्युत को भेजने के लिए हम लोग उच्च वोल्टेज बनाकर भेजते हैं, हाई वोल्टेज बना के भेजते हैं, ताकि लॉस कम से कम हो सके। लॉस से बचाने के लिए हम लोग, क्योंकि अगर वोल्टेज ज़्यादा होगा तो करंट का मान कम होगा, और करंट कम होगा तो लॉस वहाँ कम होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है करंट, तो करंट को कम से कम रख के हमको वोल्टेज ज़्यादा रखना होता है लॉस से बचने के लिए। तो लंबी दूरी तक विद्युत को भेजने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हाई वोल्टेज भेजते हैं, उच्च वोल्टेज बनाकर भेजते हैं ट्रांसफार्मर की सहायता से। यही पूछ रहा है। नेक्स्ट, ट्रांसफार्मर का काम, ट्रांसफार्मर कार्य करता है सिर्फ एसी के लिए, डीसी में ट्रांसफार्मर कार्य नहीं करेगा, क्योंकि ये किस पे आधारित है, अन्योन्य प्रेरण पे आधारित है। अन्योन्य प्रेरण के लिए विद्युत फ्लक्स का बदलना जरूरी है, विद्युत फ्लक्स के लिए इनपुट वोल्टेज को बदलना जरूरी है। इनपुट वोल्टेज अगर बदलेगा तब फ्लक्स में परिवर्तन होगा। इनपुट वोल्टेज या डायरेक्शन चेंज किसमें होता है, एसी में, डीसी में तो होता नहीं है, इसीलिए ट्रांसफार्मर के क्रोड को हम क्या बनाते हैं, किस मटेरियल से, फेरोमैग्नेटिक लौह चुंबकीय पदार्थ से बनाते हैं, ताकि उसमें क्या हो सके, लॉसेस कम से कम हो। रिटेंटिविटी मतलब मान लो यहाँ पर प्राथमिक कुंडली से चुंबकीय फ्लक्स निकला तो मैक्सिमम का मैक्सिमम किसमें जाए, सेकेंडरी में। प्राथमिक कुंडली की मैक्सिमम चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ किसमें, सेकेंडरी में जाए, तो इसके लिए हम कौन सा मटेरियल उपयोग करेंगे, फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस उपयोग करेंगे, लौह चुंबकीय पदार्थ उपयोग करेंगे। लौह चुंबकीय पदार्थ खुद से होकर सारे चुंबकीय बल रेखाओं को पास करती है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को पास गुजारती है। और उसका लौह चुंबकीय पदार्थ का एग्जाम्पल है सॉफ्ट आयरन, मुलायम इस्पात। तो मुलायम इस्पात इसके लिए उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब वही क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है ऊंचाई ट्रांसफार्मर के लिए, तो आप इसमें हम क्या कर सकते हैं। तो पूरा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो रहा है इस चैप्टर का, और जल्द ही आपको दूसरे बाकी चैप्टर जो बचे हुए हैं उसको भी हम कर लेंगे। चैप्टर नंबर जैसे शायद पाँच का बचा होगा, तो पाँच का बचा है, इसके अलावा भी किसी चैप्टर का ऑब्जेक्टिव बचा हुआ तो आप बताइएगा, उसको कंप्लीट करवा देंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं, इसको घर पे जाके दो तीन बार देखना है और अच्छे से जो कंसेप्ट आपको लिखना हो, लगे कि क्वेश्चन को, इस कंसेप्ट को हमें नोटबुक में होना चाहिए, तो आप अपने नोटबुक में भी कंसेप्ट को लिख सकते हैं। घर पे जाके अच्छे से वीडियो को रोक रोक के देखिएगा।